एक लड़की जिसने प्यार किया, भरोसा किया, शादी के सपने देखे लेकिन आखरे में उसे प्यार के बदले मिला तो सिर्फ धोका लब जिहाद के बारे में आप सपने सुना होगा लब जिहाद दो शब्दों से मिलकर बना है अंग्रेजी भाषा का शब्द लब यानि प्यार, महब, इश्क और अर्भी भाषा का शब्द जिहाद जिसका मतलब होता है किसी मकसद को पूरा करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा देना यानि जब एक धरम विशेश को मानने वाले दूसरे धरम की लड़कियों को अपने प्यार के जाल में फसाकर उस लड़की का धरम परिवर्तन करवा देगे हैं तो इस पूरी प्रिक्रिया को लब जिहाद कहा जाता है लब जिहाद या रोमियो जिहाद इसलामिक लोगों द्वारा बनाए गई एक सोची समझे शाजिश है जिसके तहट इसलामिक धरम के लोगों का मकसद गैर इसलामिक लोगों को या उनकी बहन बेटियों को प्यार के जाल में फसाकर उन्हें इसलाम कबूल करवाना है और उनसे बच्चे पैदा करके अपनी संख्या बढ़ाना है और यह साजिश कई सालों से चलती आ रही है नाम बदल कर हिंदू योगतियों को प्रेम जाल में फसाने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है अब ऐसा ही एक मामला सामने आया है मध्यप्रदेश के उजयन से जहां एक मुस्लिम सक्ष ने अपनी पहचान चुपाकर हिंदू लड़की का शोशन किया चलिए आपको बताते हैं आखिर क्या है पूरा मामला मध्यप्रदेश के उजयन में अपनी पहचान चुपाकर मुस्लिम सक्ष ने चार महिने तक शादी का जहांसा देकर हिंदू लड़की का शोशन किया जब लड़की ने शादी का दबाव बनाया तो वह उसे छोड़ कर फरार हो गया जानकारे के मुताब्य के मुस्लिम सक्ष ने खुद को अमर बताया था लेकिन बाद में पता चला कि वह आमिर है पीडिता ने इलजाम लगाया कि जब उसने शादी की बात कही तो आमिर धरम परिवर्तन का दबाव बनाने लगा आमिर ने पीडिता से कहा कि धरम परिवर्तन कर लो इसके बाद मैं शादी कर लूगा पीडिता धरम परिवर्तन के लिए तयार नहीं हुई और सक्ष के खिलाव पुलिस थाने में शिकायत कर दी पुलिस ने मुकदमा दर्च करते हुए आरोपी की तलाश में जुट गई है आपको उता देखी है मामला उजैन के चिमंगन थाना इलाके के संजेनगर का है यहां रहने वाली 30 साल की यूटी को 7 महीने पहले एक सक्ष मिला जिसने अपना नाम अमर बताया इसके बाद दोनों के बीच नजदी किया बड़ी और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया और फिर जब लड़की ने सक्ष से शादी की बात की तो वह फरार हो गया जानकारी के मताबिक पीरता खिलोनों की दुकान लगाती है और 7 महीने पहले एक मेले में अमर नाम के एक सक्ष से उसकी जान पहचान हुई अमर अक्सर उससे मिलने उज्जेन आता था और शादी का जहांसा देकर जिस्मानी रिष्टे बनाने लगा था इसी जुलाई महिने में अमर अचानक गायब हो गया तो लड़की उसे खोजने के लिए नीमच पहुँच गई जहां उसे पता चला कि सक्ष का असली नाम आमिर है फिर्टा ने जब शादी की बात की तो आरोपी ने धरम परिवर्तन का दबाव बनाया और नहीं मानने पर जान से मारने की धमकी दी इस पूरे मामले को लेकर जेबंगन थाना प्रभारी ने कहा युवती की शिकायत पर दुशकरम सही दूसरे धराओं में मामला दर्च किया गया है और सक्ष नीमच लाके का रहने वाला है और एक टीम को उसकी तलाश करने के लिए भेज दिया गया है जल्दी सक्ष पुलिस की हिरासत में होगा फिलाल के लिए इतना ही नमस्कार